देखें दोस्तों, MS Word में जब भी हम कोई application यहाँ पे type करते हैं तो हमें उसको print निकालना पड़ता है और हमें इस चीज़ का धियान रखना पड़ता है कि जो भी हम print निकाले तो आपके page के हिसाब से वो बिल्कुल perfect print आए तो दोस्तों आज की वीडियो में यही सीखेंगे कि आपने page setup कैसे करना है अपने page का उसको print निकालने से पहले ताकि आपका print बिल्कुल perfect आए तो दोस्तों पूरी वीडियो ज़रूर देखना क्योंकि वीडियो होने वाली है बहुत ही informative तो नमस्का दोस्तों मैं रितेश आप सबका स्वागत करता हूँ creative learning के चैनल में और दोस्तों अगर आप computer सीखना चाहते है computer related बहुत सारी tips and tricks चानना चाहते है तो नीची देख कर सब्सक्राइब बटन आपस पे क्लिक कर लीजे साथी में बेल आकन को प्रेस कर लीजे ताकि आपको हमारे चैनल से देटेट लेटेस नोटिफिकेशन रेगुलरली मिलते रहे और सारी में दोस्तों अगर आप computer सीखना चाहते है और भी detail में तो आप हमारे online courses को join कर सकते हैं बहुते discounted price में तो just हमारे website पर जाएए जो कि www.creativelearningbyretash.in लिंक दिया नीचे description में तो आई दोस्तों let's begin with this topic तो दोस्तों आज मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपने किसी भी document का या कोई भी letter जो आपने टाइप किया है अगर आप उसको print देते हैं तो print देने से पहले आपने क्या के setting का धियान रखना है अब जैसे कि देखें मैंने यहाँ पर letter type किया हिंदी में है और अगर मैं यहाँ पर print की command रेता हूँ control P button प्रेस करके तो आप देखेंगे आपके letter half page पे आ रहा है full page पे नहीं आ रहा जो कि बिल्कुल presentable नहीं लग रहा तो आइए देख लेते हैं आपने क्या के setting का धियान रखना है तो सबसे पहले जब भी आप document type करें तो आपने page size जुरूर चेक कर लेना है कि आपका proper page size हो page size चेक करने के लिए आपने यहाँ पर जाना है layout की tab में और यहाँ पर page size का option मिल जाता है यहाँ से अपने अपना page size select कर लेना है अभी देखे मैंने letter में type किया है तो मैं इसको यहाँ पर कर लेता हूँ अब जब आपका page size set हो जाएगा next important चीज आपने ध्यान रखने है वह होता है आपका margin का अब जैसे कि आपको margin बिल्कूल देखे page size के यहाँ पर corner में मिल जाएगा margin का option तो जैसे click करेंगे आपको यहाँ पर बहुत सारे margins मिल जाएगे अभी देखे मैंने यहाँ पर narrow में type किया है मतलब जो आपका document है वह 0.5 की spacing में है चारो तरफ से लेकिन आपने यहाँ पर करना है normal जैसे normal करेंगे तो यह आपका document 11 inch के gap में आ जाएगा चारो तरफ से जो की important चीज होती है वह होती है आपकी spacing जो क्यों होती है line spacing और paragraph spacing तो अगर आप यहाँ पर देखिए यह वाली lines हमने लिखी है अगर आप इसकी spacing set करना चाहते है जैसे कि हमने यहाँ पर document लिखा यह वाला और यहाँ पर देखिए कुछ lines हमने type करी है अभी देखिए lines हमारा जो matter यहाँ पर group मिल जाएगा और इसके अंदर ही आपको line spacing option मिल जाएगा आपने इस पर click करके line spacing कर दीनी 1.5 और यहाँ पर काफी सारी आपको line spacing का options भी मिल जाएंगे लेकिन मैं recommend करूँगा कि आप 1.5 का use करिये क्योंकि काफी अच्छी लगती line spacing अगर आपका matter कम हो और page का size बड़ा हो तो जैसे में okay प्रेस करता हूं तो देखे थोड़ी थोड़ी line spacing आपकी यहाँ पर आ गई है अब next होते है आपका paragraph spacing मतलब अगर आपने कोई line लिखी है जैसे कि यहाँ पे और यहाँ पर enter button प्रेस कि है और आपकी next line यहाँ पर चली गई है तो आप इन दोनों lines क क्या करना है इस line के बिल्कुल end में यहाँ पर click करना है click करने के बाद आपने layout के tab में जाके spacing option मिलेगा और यहाँ पर मिलेगा after option after में जाके यहाँ पर थोड़ी सी spacing आप increase कर सकते है अपने accordingly जैसे कि यहाँ पर मैंने लिखा यह वाला subject जो विशे का है अगर मैं यहाँ पर click करूंगा थोड़ी सी spacing increase करूंगा तो देखें यहाँ पर spacing ह आपकी increase हो गई है वैसे आप इन दोने की बीच में बिच स्परочно उक्रियस कर सकते है तो यहाँ ने यहाँ पर क्लिक किya और यहाँ पर मेंने थोड़ी spacing increase कर दी और यहाँ पर भिजा के थोड़ी spacing increase कर दी ताकि signature क यहाँ पे आपको जगा मिल जाए अब देखे जब आपके यहाँ पे स्पेसिंग सेट हो गई और मैं कंट्रोल पी बटन प्रेस करता हूं तो आपका डॉकुमेंट थोड़ा सा प्रेजेंटेवल वे में अब आपको दिखना शुरू हो गया है अब next important point जो आपने ध्यान रखना है वो होता आपका alignment का अब जैसे कि आप देख रहे हैं आपको जो material है जो आपने matter है जो टाइप किया है एक side sequel है दूसरी side sequel नहीं है जो कि अच्छा नहीं लग रहा तो आपने इसको justify कर लेना है तो बहुत ही सार नहीं जस्त आपने text को select करन है और home tab में जाके यहां पर justify वाली alignment select कर लेनी है यह control यह बटन भी press कर सकते है और next or last important point जो आपने ध्यान रखना है वो होता है आपका margin area आईए देख लेते हैं वो कैसे करेंगे उसको समझाने से पहले जैसमें यहां पर control P button press करता हूं तो आप देखेंगे आपका document यहां पर आ गया है लेकिन अभी देखेंगे document थोड़ा सा उपर की तरफ aligned है मतलब यहां पर है और नीचे थोड़ा जादा space है अब मैं चाहता हूं यह document थोड़ा सा middle में आ जाए ताकि जब मैं print करूं तो document थोड़ा अच्छा लगे और page के थोड़ा equal लगे ठीक है चारो तरफ स उसके लिए आपने क्या करना है अपने ruler की मदद से margin area set कर लेना है अब जैसी कि आपको पता है ruler यहां पर top पे present होता है और बिल्कुल side में present होता है जो कि आता है आपका vertical ruler और अगर आपको MS word में ruler नहीं दिखाई दे रहा तो आप view tab में जाके यहां पर ruler को activate कर सकते है तो मे मैं इसको क्लिक करके नीचे की तरफ थोड़ा drag कर लेता हूं ताकि यह page के बिल्कुल थोड़ा से center में आ चाहे और उसके और में control P button press करता हूं तो आप देखेंगे अब आपका यहां पर application proper way में आ रही है और जब आप इसका print निकालेंगे तो काफी अच्छा यहां पर print भ document का तो दोस्तों अगर आप ऐसी सीखना चाहते हैं MS Word और भी detail में तो देखिए हमारा यहां पर online courses launch हो गया है हमारी website पे जो की है creative learning by ritesh.in लिंक दिया है नीचे description में तो जैसे आप हमारी website पे जाएंगे आपको हमारे courses मिल जाएंगे बहुत ही discounted price में तो जैसे आप हमारे courses में यहां पर enrollment कर लेंगे आपको यहां पर बहुत सारी pre-recorded video मिल जाएंगी जिनको आप step by step देखके अपनी knowledge को one step further enhance कर स तो मिलते दोस्तों इस course में until then goodbye, take care